Good morning social worker, I hope you all are doing well. तो चलिए today we will discuss about the job vacancy which is under the UNDP यानी कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंदर ये वैकेंसी आई है और यहाँ पे यूएन वीमेन के अंदर आया है, तो ये वीमेन कैंडिडेट्स के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो चलिए देखते हैं। ऐसा इसलिए मैं बोल रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है और यहाँ पे जो जॉब वैकेंसी आई है वो इंडिया के लिए आई है। तो आप सभी इस जॉब को ज़रूर देखें और अगर आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फिलफिल करते हैं देन यू मस्ट अप्लाई। तो चलिए देखते हैं, इस वीडियो में हम डिटेल में देखेंगे। This is the official website of UNDP और यहाँ पे वीमेंस, यूएन वीमेंस के अंदर ये वैकेंसी आई है। ऑफिसर का नाम है ProgrammeOfficer-Gender-ResponsiveIndian Recovery in India, open to nationals only. तो ये रहा जॉब का टाइटल और यहाँ पे जो लोकेशन है वो न्यू दिल्ली इंडिया के लिए है। डेडलाइन की बात करें तो वो एप्लीकेशन का डेडलाइन 6 अक्टूबर मिडनाइट है, जो कि न्यूयॉर्क के टाइम के हिसाब से होगा, यूएसए के न्यूयॉर्क के टाइम के हिसाब से, यानी कि यहाँ के टाइम से थोड़ा और बढ़ जाएगा। तो ये मिडनाइट तक यूएस के टाइम, यूएसए के टाइम के हिसाब से है, तो ये आपको यहाँ के हिसाब से सात अक्टूबर के मॉर्निंग तक चला जाएगा। टाइम लेफ्ट आपको एट डेज फोर्टीन आवर और टेन मिनट। यहाँ पे आपको जो टाइम लेफ्ट है वो कैलकुलेटेड, जिस टाइम भी आप ओपन करेंगे नेट पे वो आपको दिखाते रहेगा कि आप इतने टाइम लेफ्ट है आपको अप्लाई करने के लिए। एडिशनल कैटेगरी जेंडर इक्वलिटी पे काम करेगी। टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है, सर्विस कॉन्ट्रैक्ट है, पोस्ट लेवल जो है एस बी फोर है, यूएन के जो पोस्ट लेवल है उसके हिसाब से एस बी फोर है। लैंग्वेज रिक्वायर्ड है इंग्लिश। और यहाँ पे जो स्टार्टिंग डेट होगा, ज्वाइनिंग डेट होगा वो एक नवंबर 2021 होगा। तो ये काफ़ी अच्छा जॉब अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पे duration for the initially one year होगा और रिन्यूएबल होगा अकॉर्डिंग टू द क्या फंड अवेलेबिलिटी है, फंड है कि नहीं उसके हिसाब से ये आपको यहाँ पे अपडेट होते रहेगा, टाइम बढ़ते रहेगा जॉब का। तो यहाँ पे कई सारे अदर बात दिए गए हैं कि किस तरह से काम करता है। UNDP does not tolerate sexual exploitation and abuse, kind of harassment including sexual harassment and the discrimination. All selected candidate will therefore undergo rigorous reference and the background check. यानी कि यहाँ पे जो आपका वैकेंसी आप सेलेक्ट हो जाते हैं, क्राइटेरिया को सूट करते हैं, आपका इंटरव्यू भी निकल जाता है, फिर भी आपके बैकग्राउंड को भी चेक किया जाएगा ताकि आप किसी भी तरह का कोई वायलेंस ना हो इस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर वाइल आप वहाँ वर्क कर रहे हो। तो यहाँ यूएन वीमेंस के बारे में दिया गया है, यूएन वीमेंस किस तरह से काम करती है जेंडर इक्वलिटी पे, किस तरह से नेशनल लीड में वीमेन का क्या भागीदारी है उसको लेके काम करती है। साथ ही अलग-अलग सिविल सोसाइटी के साथ पार्टनरशिप पे काम करती है, जैसे गवर्नमेंट है, नोडल ऑफिसर है, नोडल गवर्नमेंट एजेंसी है, प्राइवेट सेक्टर्स है, अदर रिलेवेंट एक्टर्स है, सबके साथ मिलके कैसे काम करती है जेंडर इक्वलिटी के लिए। तो यहाँ पे कई सारे चीज़ दिए गए हैं, अबाउट द ऑर्गेनाइजेशन दिया है। We will not discuss each and every point.
सो, चलिए हम डायरेक्ट देखते हैं कि क्या कुछ है इस जॉब में स्पेशली। एक्चुअली ये सब भी जुड़ा हुआ है, आप चाहे तो ये सबको भी टाइम अभी ओपन करके आप अपने मोबाइल से देख सकते हैं, समझ सकते हैं। मैं इसको अगर कवर करूँ तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो ड्यूटीज़ एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे उसका समरी दिया गया है। Implementation of programme strategy, management of the programme, creation of strategy, partnership and implementation of the resource mobilisation strategy for the programme activities and the EVAW programme, provision of advisory service to the government and the facilitation of the knowledge building and the management, any other duties assigned by the supervisor. इस तरह से आपको कई सारी ड्यूटीज़ मिलेंगे जो यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया, फिर भी अगर सुपरवाइजर के द्वारा वो काम आपको अगर दिया जाता है तो आपको उस पर काम करना है। इस तरह से यहाँ पे कई सारे चीज़ें दिए गए हैं कि आपको किस तरह से प्रोसेस एंड डॉक्यूमेंटेशन भी करना है, कोऑर्डिनेशन कैसे करना है, डाटाबेस कैसे बनाना है। तो आप देख सकते हैं ये इतना सारा जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी का each and every details, like आपको POSDCo, MNREGA, N C R B, N F H C, N C P R C, child line, यानी कि जो वीमेन और चाइल्ड से जुड़ा हुआ है, साथ ही कई सारे के गवर्नमेंट है उन सब पे काम करना है, पॉलिसीज़ पे। तो आप आई होप आपको ये समझ में आ गया। चलिए अब देखते हैं कि क्या कुछ कॉम्पिटेंसीज है। यहाँ पे जो कोर वैल्यू है, तीन कोर वैल्यू है जो कि दिया गया है, respect for diversity, integrity and professionalism. ये आपको हमेशा अपने साथ बनाए रखना है। कोर कॉम्पिटिशन कॉम्पिटेंस और भी है, लाइक अवेयरनेस होना चाहिए, अकाउंटेबिलिटी होना चाहिए, क्रिएटिव प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल होना चाहिए, इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्किल होना चाहिए, इंक्लूसिव कोलेब्रेशन होना चाहिए, stakeholder engagement and the leading by the example. आपको अपना एग्जाम्पल सेट करके यहाँ पे काम करना है। साथ ही यहाँ पे फंक्शनल कॉम्पिटेंसीज भी दिए गए हैं, आप देख सकते हैं, लाइक आपको आईटी का अच्छा ज्ञान होना चाहिए, बजट को अच्छे से बनाने आना चाहिए, स्किल डॉक्यूमेंटेशन ये सब भी आना चाहिए। चलिए अब बात करते हैं what are the essential qualification and experience required for the this post. Master degree in social science, women's human right, international studies, law and any other related discipline में अप्लाई फॉर द पोजीशन. यानी कि master degree in social science है और जो रिलेटेड सब्जेक्ट है आप देख सकते हैं ह्यूमन राइट्स है, इंटरनेशनल स्टडी है, लॉ है, तो यहाँ पे सोशल वर्क वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। एक तो पहली बात कि social work direct master degree in social science के अंदर आता है, दूसरी बात कि वो रिलेटेड डिसिप्लिन भी है फॉर दिस पोस्ट। यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा है five year of work experience in with programming, specially project design, implementation, management and evaluation. यानी कि जो पोस्को जिसको हम लोग मानते हैं, जो मैनेजमेंट में पढ़ाया जाता है, मैनेजमेंट का पार्ट है, वो आना चाहिए। कोई भी प्रोग्राम को डिज़ाइन करने आना चाहिए, इम्प्लीमेंट करने आना चाहिए, उसको किस तरह से मैनेज करना है और अंत में किस तरह से इवोल्यूशन करना है ताकि उस प्रोग्राम में नया चीज़ डाला जा सके, कुछ गलतियाँ हुई उनको ठीक किया जा सके ताकि बेहतर रिजल्ट मिले। तो इन सब पे अगर आपने काम कर रखा है पाँच साल और आप यूएन वीमेन में काम करना चाहते हैं तो ये बहुत ही बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, आप बस ये जान लो। Programme experience on women human human rights, खासकर ह्यूमन राइट्स पे, वायलेंस अगेंस्ट वुमेन पे अगर आपने काम कर रखा है तो आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। कंप्यूटर का नॉलेज हर जगह मांगा जाता है। Experience in handling web based management system भी आपको आना चाहिए। आपको हिंदी इंग्लिश मस्ट है, चूँकि ये इंडिया में काम करना है तो हिंदी इंग्लिश दोनों आना चाहिए। साथ ही अगर आपके पास other UN official working language का अगर आपके पास ज्ञान है तो ये एसेट्स मांगना जाएगा आपके लिए, ये आपके लिए ये आपको प्रेफरेंस, यानी कि आपके लिए एक अच्छी बात है कि आपको अदर लैंग्वेज भी आता है। चलिए आपको अप्लीकेशन इन्फॉर्मेशन बता दूं क्या है। Interested applicant should apply to this announcement through UNDP job sites jobs U N D P dot O R G. वहाँ जाके आपको क्या करना है, आपको एक पी एलेवन करके एक परफॉर्मा मिलेगा। All applicants applications must include the attachment of the completed UN Women personal history form which can be downloaded. इस लिंक पे आपको जाना है, एक फॉर्म डाउनलोड करना है जिसका नाम है पी इलेवन, वो भरना है। साथ ही kindly note that the system will not allow one attachment application without the completed UN Women 11 form will be treated as the incomplete and will not be considered for the further assessment. UN Women will only be able to respond to those applications in which there is a further interested. देखिए आपको यहाँ पे पी एलेवन फॉर्म अप्लाई कर डाउनलोड करना है, उसको फिल करना है। साथ ही अलग से भी अप्लाई नाउ पे जाके फॉर्म फिल करना है। जब यूएन वीमेंस को ये लगेगा कि आपके सारे क्राइटेरिया को पढ़ के कि हाँ ये कैंडिडेट बेहतर है, then they will contact to you और देन आपका इंटरव्यू होगा। यहाँ पे आपको दिख रहा है अप्लाई अप्लाई नाउ, इस पर जाके ही आपको क्लिक करना है और अप्लाई कर देना है। और यहाँ ऊपर जो ये जो दिया गया है यहाँ पे जाके आपको क्लिक करना है और पी एलेवन डाउनलोड करना है। मैं दोनों ओपन करके आपको दिखा देती हूँ एक एक करके। जब आप उस लिंक को ओपन करते हैं तो इस तरह से पेज खुलता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे अदर जॉब वैकेंसीज़ के बारे में दिए हैं। यहाँ पे आप सबसे नीचे जाएंगे, यहाँ पे देखिए आपको नीचे लिख रहा है download UN Women personal history form P eleven. इस पे जाके आपको क्लिक करना है, इसको डाउनलोड करना है।
तो कुछ इस तरह का पी एलेवन फॉर्म खुल के आता है जिसमें आपको यहाँ पे कई सारे डिटेल्स मांगे गए हैं। तो ये आपको ज़रूर फिलअप करना है। आपको यहाँ पे सारे आपसे जुड़े हुए यहाँ पे इंफॉर्मेशन मांगे गए हैं, तो आप ये देख सकते हैं ये पी एलेवन फॉर्म है, ये भी डाउनलोड करना है। और चलिए अब अप्लाई नाउ आपको करके दिखा दूँ। जिस पेज पे मैंने आपको सारे रिक्वायरमेंट और रिलेटेड चीज़ बताए हैं, लाइक जॉब के बारे में क्या एप्लीकेशन है वगैरह, उसी पेज पे आपको यहाँ पे दो कॉलम दिखेगा, रेफर ए फ्रेंड और अप्लाई नाउ। तो अप्लाई नाउ पे आपको क्लिक करना है। तो अप्लाई नाउ पे जब आप क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह का पोर्टल खुल के आता है जहाँ पे लिखा होता है job application for the ProgrammeOfficer-Gender-ResponsiveCOVID-19 recovery in India, New Delhi India. तो यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दिया गया है आपको किस तरह से अप्लाई करना है। और इलेक्ट्रॉनिकली कोई भी तरह का दिक्कत होता है तो आप ई रिक्रूट हेल्प डेस्क पे जाके, यहाँ पे जो दिया गया है ई रिक्रूट हेल्प डेस्क पे जाके, इस पे जाके आप कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको एप्लीकेशन भरने में किसी भी तरह का कोई दिक्कत होता है तो। यहाँ पे कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, साथ ही कुछ लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी करने पूछा गया, एजुकेशन, रिज्यूम, मोटिवेशन और इसको सबमिट कर देना है। तो याद रखिए यहाँ पे पी एलेवन के साथ साथ ये अप्लाई नाउ पे जाके ये दोनों चीज़ आपको अप्लाई करना है। तो यूएन वीमेन के अंदर ये बहुत ही बेस्ट वैकेंसी थी ऐसे कैंडिडेट के लिए जो कि सोशल साइंस से किसी भी स्ट्रीम से अगर उन्होंने मास्टर्स किया है और साथ ही उनके पास पाँच साल का वर्क एक्सपीरियंस है in the area of implementation programme like evaluation या फिर किसी भी तरह का जेंडर बेस्ड वायलेंस पे अगर किसी तरह का काम कर रखे हैं तो उनको यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा। आई होप आपको ये जॉब वैकेंसी अच्छी लगी हो। आपको एक काम पहले सबसे करना है, if you not done till now then subscribe this channel right now, because यहाँ पे मैं लेकर आती हूँ lots of the information regarding the social work job vacancy and many other concept, event and updates. So मेरे साथ बने रहिए। Thank you guys.